आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Goal to Success में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है, सोशियोलॉजी की टेस्ट सीरीज़ चलाई गई है। आने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं उनको देखते हुए अगर आपने अभी तक ना देखा हो तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। और हाँ, सोशियोलॉजी से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस पहले से ही हैं उन्हें भी ज़रूर देखिएगा, उनसे भी आपको काफ़ी मदद मिलेगी। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग व्यवस्था का एक विस्तृत अध्ययन एक समुदाय में जिसे उसने यांकी सिटी कहा, किसने किया था? ठीक है, तो फिर यहाँ पर ऑप्शंस है वेबर, मिशल्स या फिर ऑप्शन सी वार्नर। ठीक है, तो यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी वार्नर। ठीक है, क्या है? ऑप्शन सी है वार्नर है। ठीक है, वार्नर ने सामाजिक स्तरीकरण में छः वर्गों की बात की थी। ठीक है, जो सामाजिक स्तरीकरण का अपना सिद्धांत दिया था उसमें छः वर्ग दिए थे। ठीक है, छः प्रकार के वर्ग बताए थे, कौन कौन से हैं उन्हें भी देख लीजिए। फर्स्ट है उच्च उच्चतम वर्ग। ठीक है, पहला क्या है? उच्च उच्चतम वर्ग। सेकंड है निम्न उच्चतम वर्ग, सेकंड निम्न उच्चतम वर्ग। थर्ड है उच्चतम मध्यम वर्ग, थर्ड उच्चतम मध्यम वर्ग। फोर्थ है निम्न मध्यम वर्ग, निम्न मध्यम वर्ग। फिफ्थ है निम्न उच्च वर्ग और सिक्स्थ है निम्नतम निम्न वर्ग। ठीक है, सिक्स्थ है निम्नतम निम्न वर्ग। ठीक है, तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? Option C. नेक्स्ट है, वेबर की भाषा में एक व्यक्ति की वर्ग परिस्थिति मूल रूप में होती है उसकी। ठीक है, वेबर ने जो वर्ग की मतलब कि उन्होंने अपना सामाजिक स्तरीकरण का त्रिआयामी मॉडल दिया था। ठीक है, उसमें कौन कौन से थे? तीन आयाम कौन से थे? पहला वर्ग था, स्टेटस था एंड थर्ड क्या था? पार्टी थी। ठीक है, तो उन्होंने कहा है एक व्यक्ति की वर्ग परिस्थिति मूल रूप में होती है उसकी क्या होती है? बाजार परिस्थिति, आर्थिक परिस्थिति या फिर सामाजिक परिस्थिति। तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है, बाजार स्थिति। ठीक है, क्या है? बाजार स्थिति। उन्होंने क्या कहा था कि वर्ग का निर्धारण कहाँ होता है? बाजार स्थिति से होता है। बाजार में ही मूल्यांकन का पैमाना होता है जो लोगों को उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग या फिर निम्न वर्गों में विभाजित कर देता है ना। बाजार मूल्यांकन का पैमाना है जो लोगों को उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग, निम्न वर्गों में विभाजित करता है। ठीक है, तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, मार्क्स की भविष्यवाणी के विपरीत शारीरिक श्रमिक वर्ग अधिक विषम रूपी अथवा असमान हो गया है। ठीक है, मार्क्स की मतलब कि मार्क्स ने जैसे भविष्यवाणी की थी उसके विपरीत जो शारीरिक श्रमिक वर्ग है वह अधिक विषम रूपी अथवा असमान हो गया है। तो यहाँ पर मार्क्स ने क्या कहा था? स्वयं में वर्ग, स्वयं के लिए वर्ग की बात की थी, है ना। मार्क्स का क्या था सिद्धांत? उन्होंने जो वर्ग संघर्ष का दिया था, उन्होंने जो पूंजीवादी समाज की बात की थी उसमें क्या बताया था? दो लोगों की बात की थी, दो वर्ग बताए थे, एक पूंजीपति, दूसरा श्रमिक वर्ग। अच्छा, मार्क्स ने 19वीं शताब्दी के पूंजीवादी समाज की बात की थी, है ना। मार्क्स ने 19वीं शताब्दी के पूंजीवादी समाज की बात की थी, जिसमें दो वर्ग थे, एक पूंजीपति, दूसरा श्रमिक वर्ग। श्रमिक वर्ग के बारे में बताया था कि जब जो है ये वर्ग जब पूंजीपति जो श्रमिक है, चूँकि पूंजीपति पति का ही पूंजी पर उसका नियंत्रण होता है पूंजीपति का, ठीक है, उत्पादन के साधन शक्तियाँ सब पूंजीपति के पास होती है, श्रमिक के पास कुछ नहीं होती उसके श्रम के सिवाय। तो जब पूंजीपति उसका शोषण करता है और जो श्रमिकों का जो स्वयं में वर्ग होता है और जब उसमें चेतना आती है नहीं हमें पूंजीपति के विरुद्ध आवाज़ उठानी चाहिए, संघर्ष करना चाहिए, तो वे अपने लिए वे जो श्रमिकों का स्वयं में वर्ग होता है वह स्वयं के लिए वर्ग बनाते हैं और पूंजीपति के विरुद्ध क्या करते हैं, विद्रोह करते हैं, संघर्ष करते हैं। तो ये क्या वर्ग संघर्ष कहलाता है। मार्क्स कहते हैं कि जो एक क्रांति आएगी फिर उसके बाद क्या आएगा, एक ऐसा समाज आएगा, उस समाज का नाम बताते हैं समाजवाद, जिसमें सभी समान होंगे, वर्ग स्थिति नहीं होगी, ठीक है, वर्ग स्थिति नहीं होगी तो शोषण कोई नहीं कर सकेगा, आर्थिक संपत्ति पर किसी का क्या कहते हैं, संपत्ति पर किसी का अधिकार नहीं होगा, है ना। तो ये बात की थी मार्क्स ने, लेकिन मार्क्स के और फिर मार्क्स ने कहा था जब ये सब समान हो जाएगा तो वर्ग होगा ही नहीं किसी तरीके की। तो यहाँ पर यही बोल रहे हैं कि मार्क्स की भविष्यवाणी के विपरीत शारीरिक श्रमिक वर्ग अधिक विषम रूपी हो गया। तो डेहरेनडॉर्फ ने बीसवीं शताब्दी की पूंजीवादी समाज की बात की थी। डेहरेनडॉर्फ ने कहा था कि जो ये मार्क्स ने जैसे समाजवाद की कल्पना की थी वैसा तो समाज देखने को मिला ही नहीं है। यहाँ पर तो श्रमिकों का ही जो है क्या हो गया है, तीन वर्ग बन गए हैं। जो श्रमिक वर्ग है उनके में भी असमानताएं पाई गई हैं, ठीक है। तो जब इनमें असमानताएं हैं, ये ही एक नहीं होंगे तो वर्ग संघर्ष कैसे करेंगे, वर्ग संघर्ष नहीं करेंगे तो जो है आ, क्या जैसे मार्क्स ने कहा था कि एक नया समाज आएगा तो वो कैसे आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर शारीरिक श्रमिक वर्ग की बात हो रही है, तो ये किसने की हुई है, दिया हुआ है डेहरेनडॉर्फ ने, तीन वर्गों की बात की थी, ठीक है। तो यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है, व्यावसायिक संरचना को आधुनिक पाश्चात्य समाज की वर्ग संरचना की रीढ़ की हड्डी कौन मानता है, ठीक है। ऑप्शन है कार्ल मार्क्स, फ्रैंक पार्किन या फिर मैक्स वेबर। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या है, ऑप्शन बी है, फ्रैंक पार्किन। अच्छा, इन्होंने डेहरेनडॉर्फ जो ऊपर थर्ड था राइट आंसर डेहरेनडॉर्फ था। डेहरेनडॉर्फ ने जो श्रमिक थे उनके भी तीन पार्ट बताए थे ना, श्रमिकों के भी प्रकार बताए थे। तो कौन कौन से थे, अकुशल था, अकुशल श्रमिक, अर्धकुशल श्रमिक और कुशल शारीरिक श्रमिक, ठीक है। अकुशल श्रमिक, अर्धकुशल श्रमिक और कुशल शारीरिक श्रमिक, ठीक है। यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन क्या है, व्यावसायिक संरचना को आधुनिक पाश्चात्य समाज की वर्ग संरचना की रीढ़ की हड्डी कौन मानता है। तो यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी फ्रैंक पार्किन, ठीक है, फ्रैंक पार्किन। यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। और फ्रैंक पार्किन ने जो है व्यवसाय के आधार पर वर्ग का निर्धारण की बात की थी, व्यवसाय के आधार पर वर्ग के निर्धारण की बात इन्होंने की थी, ठीक है। नेक्स्ट है, स्त्रीकरण के मिश्रित परिणाम संबंधी प्रमाण विकल्पों के परीक्षण की सबल संतुष्टि करते हैं। ठीक है, विचारक इंगित करें, किसने कहा है? ट्यूमिन, डेविस एंड मूर या फिर मार्क्स। तो यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या है? ऑप्शन ए ट्यूमिन। ठीक है, इन्होंने आ, बताया था डेविस एंड मूर ने जो है आ, अपना सामाजिक स्तरीकरण का जो है प्रकारात्मक सिद्धांत दिया हुआ था, है ना। तो ट्यूमिन ने उनके डेविस एंड मूर के यानी विल्बर्ट मूर के जो सामाजिक स्तरीकरण का प्रकारात्मक सिद्धांत थे, तो प्रकारात्मक पक्ष की क्या की हुई थी, ट्यूमिन ने आलोचना की थी, है ना। और फिर आलोचना के बाद इन्होंने सामाजिक संरचना का, सामाजिक संरचना का इन्होंने अपना मिश्रित परिणाम संबंधी स्तरीकरण का सिद्धांत दिया था, सामाजिक स्तरीकरण का मिश्रित परिणात्मक सिद्धांत दिया था। ठीक है, तो ये किसने दिया हुआ था? ट्यूमिन ने। ठीक है, तो यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, यह मत किसने प्रस्तुत किया कि असंतोष का स्रोत परिवार है? ठीक है, मार्क्स, लीच या फिर दुर्खीम। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी है। सिक्स क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी। ठीक है, औद्योगिक समाज में परिवार का इन्होंने निराशावादी दृष्टिकोण से अध्ययन किया था। ठीक है, औद्योगिक समाज में परिवार का निराशावादी दृष्टिकोण से अध्ययन लीच ने किया था। ठीक है, इन्होंने परिवार में डर और संघर्ष के ही तत्व जो है बताए हैं वो निजता को बताया। ठीक है, परिवार में डर और संघर्ष का जो स्रोत बताया है वो निजता को बताया है। ठीक है, तो यहाँ पर सिक्स क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रम संस्था के विकास को सही रूप से निरूपित करता है? ठीक है, तो बताना है। ऑप्शन ए है प्रथा, लोकाचार, जनरीति व संस्था। ऑप्शन बी जनरीति, लोकाचार, प्रथा व संस्था, या फिर ऑप्शन सी जनरीति, प्रथा, लोकाचार व संस्था। ठीक है, संस्था के विकास की बात हो रही है कि संस्था का विकास किस क्रम में हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर सेवन्थ क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी है, पहले जनरीति, फिर प्रथा बदली, फिर लोकाचार और फिर संस्था। ठीक है, फिर क्या बनी? संस्था बनी है। ठीक है, लोकाचार की जगह क्या हो सकता है? रूढ़ी। ठीक है, ठीक है, पहले इसका सीक्वेंस देख लीजिए क्या है। पहले जनरा जन जनरीति आई, ठीक है, फिर प्रथा, फिर रूढ़ी और फिर क्या है? संस्था। संस्था के विकास की बात किसने की हुई थी? समनर ने की हुई थी। किसने की थी? समनर ने। ठीक है, अभी कैसे संस्था का विकास होता है उसे देख लीजिए। ठीक है, इन्होंने क्या कहा था समनर ने, संस्थाओं के विकास की एक प्रक्रिया होती है। ठीक है, लोग आवश्यकता के लिए, समाज में जो लोग होते हैं वह अपने आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कई तरीकों के प्रयास करते हैं। ठीक है, उन प्रयासों से में क्या होता है, एक जो प्रयास होता है वह बेहतर निकल के आता है। ठीक है, जिसे समाज के जो दूसरे लोग हैं वो भी स्वीकार करने लग जाते हैं। ठीक है, जो क्या बन जाता है, जनरीति बन जाती है। और जब यही जनरीति पीढ़ी दर पीढ़ी चलने लगती है, इन्हीं तरीकों को लोग पीढ़ी दर पीढ़ी अपनाने लगते हैं, ठीक है, जब पीढ़ी दर पीढ़ी चलने लगती है तो ये प्रथा में बदल जाती है। ठीक है, और फिर समाज के लिए जब ये लाभदायक हो जाती है तो सदस्य सदस्यों के लिए क्या हो जाती है, बाध्यतामूलक हो जाती है, जो जिसे रूढ़ी कहा है समनर ने। ठीक, और जब इसकी सुरक्षा और निरंतरता, यानी ये सुरक्षित रहे और निरंतरता बनी रहे, इसके लिए जो नियम व प्रक्रियाएँ बनाया जाए, बनाई जाती है उसे क्या कहा है समनर ने? संस्था कहा है, ठीक है। तो पहले जनरीति, प्रथा और रूढ़ी, फिर उसके बाद क्या आया? संस्था बनी, ठीक है। तो यहाँ पर संस्था के विकास की बात किसने की हुई है? समनर ने की हुई है। सेवन क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी है, ठीक है। एट्थ है, बाह्य व आंतरिक संघर्ष की अवधारणा दी गई है, ठीक है, किसने दी हुई है? कोजा, वेबर या फिर सिमेल ने, ठीक है। तो आप लोगों को पता है, कई बार क्वेश्चन इस तरीके का आ चुका है, आंतरिक व बाह्य व आंतरिक संघर्ष की अवधारणा किसने दी हुई है? कोजर ने दी हुई है, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है, ठीक है, ऑप्शन ए। अगर कोजर की हम बुक की बात करें तो इनकी बुक क्या है? The function of social conflict, ठीक है। बुक इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आती है और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है, ठीक है। तो क्या है? The function of social conflict book किसकी है? कोजर की, ठीक है। नेक्स्ट है, यह विचार किसका है कि स्त्रीकरण योग्यता के प्रोत्साहन और चयन में एक बाधक के रूप में कार्य कर सकता है, ठीक है। स्त्रीकरण योग्यता के प्रोत्साहन और चयन में एक बाधक के रूप में कार्य कर सकता है और एक बहुधा करता भी है, ठीक है। ऑप्शन है ट्यूमेन, मर्टन या फिर दुर्खीम। तो यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है ट्यूमेन, ठीक है। ट्यूमेन, ट्यूमेन ने क्या किया था? डेविस एंड मूर की आलोचना की हुई थी, ठीक है, प्रकारात्मक पक्ष की, जो उन्होंने सामाजिक स्त्रीकरण का प्रकारात्मक सिद्धांत दिया था, उस प्रकारात्मक पक्ष की ट्यूमेन ने आलोचना की थी, ठीक है। और आलोचना किसमें की थी? उसका ना क्या नाम है? A critique to some principles of stratification, ठीक है, a critique to some principles of stratification, ठीक है, ट्यूमेन ने की। यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, यह तर्क किसने प्रस्तुत किया है कि आधुनिक औद्योगिक समाज में अलग थलग एकाकी परिवार का समान स्वरूप है, ठीक है। आधुनिक औद्योगिक समाज में अलग थलग एकांकी परिवार का समान स्वरूप है, मर्टन, पार्सन्स या फिर मार्क्स। तो यहाँ पर टेंथ क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है, पार्सन्स, ठीक है। पार्सन्स ने आधुनिक औद्योगिक समाज में विलगित नाभिकीय परिवार की अवधारणा दी थी, ठीक है, और जिसका निर्माण उन्होंने किसको बताया था कि आर्थिक व्यवस्था की जितनी आवश्यकताएं होती हैं उनकी पूर्ति के लिए ये आधुनिक विलगित आधुनिक औद्योगिक समाज में जो है विलगित नाभिकीय परिवार की क्या हुई है, उत्पत्ति हुई है, उस, उस परिवार का क्या हुआ है, उद्भव हुआ है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और कमेंट भी ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब भी ना किया हो तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.